मैंने सुना कि लड़कियों को पैर नहीं छूना चाहिए। जाती थी स्कूल तो मेरा पैर छू के ही जाती थी और आज भी कोचिंग जाती है तो बिना पैर छुए नहीं जाती है।
हम्म हम्म।
और मेरी तबीयत भी ठीक नहीं रहती तो मेरे पैर भी दबाती है।
बुरा वक्त हो, जब विपत्ति पड़ रही हो और उस समय ऐसा कोई संकट आ जाए तो उसमें सब मर्यादाओं का कोई ध्यान नहीं रखा जाता है।
जी।
बेटा है, उससे कहो वो आपके चरण दबाया करे।
छोटा बेटा है। सुमन सिंह मेरा नाम है, आपके चरणों में मेरा सादर प्रणाम।
राधे श्याम।
गुरुजी, उस दिन मैंने सुना कि लड़कियों को पैर नहीं छूना चाहिए, लेकिन मेरी लड़की शुरू से जाती थी स्कूल तो मेरा पैर छू के ही जाती थी और आज भी कोचिंग जाती है तो बिना पैर छुए नहीं जाती है।
हम्म हम्म हम्म
हम उसको मना किए कल तो बोली नहीं मम्मी अब हम शुरू से गए उसको आदत पड़ गई है और मेरी तबीयत भी ठीक नहीं रहती तो मेरे पैर भी दबाती है।
हम्म।
तो वही हम यही जानना चाहते हैं गुरुजी, कुछ ऐसा बता दीजिए कि हम आज उसको समझा दें जाके।
बेटा है,
बेटी है, बड़ी बेटी है, छोटा बेटा है।
छोटा कितना है?
छोटा नहीं, मतलब बीएससी कर रहा। हम यहाँ पे गुरुजी अल्लाहपुर में कमरा लिए हैं सिर्फ बच्चों को पढ़ाने के लिए।
हम ये पूछ रहे हैं कि बेटा कितना बड़ा आपके साथ ही रहता है, उससे कहो वो आपके चरण दबाया करे।
जी। वो भी कभी-कभी दबाता है, कहने पे दबाता है, लेकिन लड़की रोज ही दबाती है।
कभी कभी नहीं, ऑलवेज वही दबाए। तो आप अपनी नरक की व्यवस्था कर लो,
जी गुरुजी, इसीलिए तो पूछ रहे हैं।
आप अपना नरक की टिकट करवा लो, वो तो हो ही गई है, और कोई व्यवस्था ऐसी हो कि उसमें थोड़ी जल्दी से जा सको तो ऐसी कोई व्यवस्था आप देख।
अच्छा। <laughs> तो गुरुजी मतलब मना कर दे उसको, हम नहीं आप आज से पैर छूने देंगे।
आपने दीक्षा ले रखी है हमसे?
नहीं गुरुजी, अभी नहीं लिए हैं।
अच्छा, तो हम शॉर्टकट में ज़्यादा समझा नहीं सकेंगे फिर आपको, लेकिन आपके क्वेश्चन का आंसर यह है कि नवरात्रि जब आते हैं तो आप उन कन्याओं का पूजन करती हैं कि नहीं?
हम्म। जी गुरुजी, अभी तो नहीं करते हैं, अभी करते नहीं हैं।
है? आप कन्या पूजन नहीं करते?
नहीं, अभी कुछ दिन से नहीं कर रहे हैं।
पहले की है, और कभी ना कभी इस कन्या के चरण धोए होंगे आपने अपनी बेटी के, धोए होंगे, और वो जल पिया भी होगा, पिया कि नहीं?
हाँ किए हैं गुरुजी। जी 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 जी
हाँ। अब हमको दया करके बताइए, एक तरफ आप उनके चरण धो रही हैं, उनके चरण का चरणोदक पान कर रही है, और दूसरी तरफ उसी बेटी से चरण की सेवा करवा रही हैं, क्या परिणाम होगा उसका?
जी जी। हाँ जी गुरुजी सही है, लेकिन गुरुजी मेरा एक, मेरी तबीयत बहुत ख़राब थी, मेरा ऑपरेशन हुआ था, मैं मतलब समझ लीजिए भगवान की कृपा से मैं बची हूँ। मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी।
तो उसके लिए शास्त्रों में एक और बात कही गई है, आपत काले मर्यादा नास्ति।
जी।
जब बुरा वक्त हो, जब विपत्ति पड़ रही हो और उस समय ऐसा कोई संकट आ जाए तो उसमें सब मर्यादाओं का कोई ध्यान नहीं रखा जाता है।
जी।
परंतु अब कोई विपत्ति ऐसी नहीं है और अभी ऐसी कोई पोजीशन नहीं है कि नहीं अगर उस पैर नहीं दबाए तो मेरे पैर पाम टूट जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं।
जी। नहीं नहीं, ऐसी आप, आप ठीक, आप ठीक है गुरुजी।
तो अभी हमारा आग्रह यही है कि आप उसको कह दें बेटा अगर तुम चाहती हो कि मैं नरक में न जाऊं तो प्लीज़ आप मेरे चरण मत दबाओ, आपने बहुत सेवा करी है, भगवान आपकी सारी मनोकामना पूरी करे।
जी। हम्म। जी। जी। जी।
आप इसमें सेवा करने के बजाय दूसरी सेवा शुरू कर दो।
जी।
मेरे घर के काम में आप हाथ बटा लो, वह बर्तन वगैरह हैं वो देख लो, रसोई है वो देख लो, तो उस वो भी तो मेरी सेवा ही है बेटी की।
जी, सब कुछ करती है वो, करती।
लेकिन
अगर वो कोचिंग जाती है तो हम उसको मना करते हैं कि हम कर लेंगे, तुम जाओ, लेकिन वो घर पे रहती है तो करती है।
फिर कितनी अच्छी बेटी पाई है आपने, सच्चे में
और शुरू से गुरुजी हम आपसे बताएं, वो इंटर पास हुई तब मेरे घर में मोबाइल आया। वो आपकी कथा, जबकि मुझे पता भी नहीं थी आपके कथा के बारे में ज़्यादा हम नहीं जानते थे, लेकिन वही सुनती थी और वही मुझे बताई कथा के बारे में।
बहुत अच्छी बेटी है आपकी। अब हमें नहीं पता, लेकिन वो उसने आपने कोई बहुत अच्छे काम किए होंगे जिससे आपको ऐसी बेटी मिली जो अपनी माँ का इतना ध्यान करती है। भगवान सबके घरों में एक सुलक्षणा ऐसी बेटी जरूर दे
जी गुरुजी।
जिससे हमारे सनातन का झंडा ऐसे ही फहराता रहे। तो उसको कहना गुरुजी ने ही मना किया है, जिनकी कथा तुम सुनती हो, आज उन्होंने हमें स्पेशली मना किया है कि आज के बाद तुम हमारे चरण नहीं दबाओगी।
जी जी। गुरुजी एक आशीर्वाद दीजिए कि जिस लिए हम लोग यहाँ आए हैं और जल्दी से उसकी मनोकामना पूरी हो।
ईश्वर अवश्य करेगा, इसमें कोई संदेह नहीं। राधे श्याम।